नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों देश के बेरोजगारों के लिए वैकेंसी कब आएगी ये तो नहीं कह सकते, लेकिन विराट भाई ने एक वैकेंसी खाली जरूर कर दी है। टी ट्वेंटी की कप्तानी से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
Virat Kohli has decided that after the T twenty World Cup, he's going to step down as India's T twenty captain. Uh, he's going to step down uh, as uh, India's T twenty captain.
अब कौन इस वैकेंसी को भरेगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन जब से इन्होंने ये इस्तीफा दिया है Rohit Sharma के फैंस खुशी के मारे झूम उठे हैं।
Are you comedy me?
और यहाँ Rohit Sharma के फैंस खुशी से जश्न मना ही रहे थे कि वहां जब dhoni के फैंस को ये पता चला कि dhoni भारतीय टीम को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मेंटोर करेंगे तो dhoni के फैंस भी चल पड़े उनको मुबारकबाद देने।
बात जब dhoni की हो तो हर कोई विश करता है।
लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि जब dhoni टीम के मेंटोर बन गए हैं तो रवि शास्त्री क्या करेंगे?
थोड़ा देर के लिए वहां पे गोटी मुंह में था।
और जब भारतीय team T twenty world cup जीत जाएगी, जैसा कि हम आशा करते हैं, अखबारों में ज्यादा बड़ी फोटो dhoni की छपेगी, कोहली की छपेगी या फिर रवि शास्त्री की?
बल्कि मेरी एक फोटो भी छपेगी, यूं।
मेरी क्यों नहीं
छपेगी, लेकिन तेरी छोटी छपेगी।
क्यों?
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
हम्म, बहुत कंफ्यूजन है। अभी तो ट्विटर पर Instagram की बात हो रही है। लोग ये बता रहे हैं कि Instagram से पहले दुनिया कैसी थी और Instagram के बाद क्या से क्या हो गई। एक ट्विटर यूजर शिनचैन लिखते हैं, before Instagram Maggi, after Instagram Maggi milk shake. एक और ट्विटर यूजर प्रवर लिखते हैं, before Instagram King Kohli has zero followers but after Instagram King Kohli has one fifty million followers. लेकिन सबसे धांसू तो ये था, आकाश सिंह मेहरा लिखते हैं, बिफोर Instagram पेट्रोल बावन रुपए लीटर, आफ्टर Instagram पेट्रोल एक सौ दो रुपए लीटर। और इसके नीचे आप थोड़ा गौर करेंगे तो एक और रीट्वीट है जिसमें लिखा है कि इधर तो एक सौ छह रुपए है।
अच्छे दिन।
तो दोस्तों मौका था महिला कांग्रेस स्थापना दिवस का। rahul gandhi वहां पहुंचे और वो इसी स्थापना दिवस पर अपनी बात कहते कहते ये भूल गए कि स्थापना दिवस अड़तीसवां है या पच्चीसवां। यही कंफर्म करने के लिए उन्होंने अपने बगल में खड़ी एक महिला से पूछा। बस यही यही rubika liyaquat को दिख गया और बस एक अच्छे और सच्चे भाजपा कार्यकर्ता की तरह rubika liyaquat लग गई काम पर। उन्होंने ट्वीट किया,
आज महिला कांग्रेस का स्थापना दिवस है। rahul gandhi ने नए प्रतीक चिन्ह और झंडे का अनावरण किया, लेकिन स्थापना वर्ष भूले rahul gandhi. अड़तीसवें स्थापना दिवस पर कहा कि कांग्रेस महिला समिति पिछले पच्चीस वर्षों से काम कर रही है। फिर मंच पर मौजूद महिला कांग्रेस के लोगों ने सुधार करवाया।
T P T P T
लेकिन दोस्तों यही rubika liyaquat अपनी आंखों के ऊपर एन नाइंटी फाइव मास्क पहन लेती हैं जब मोदी जी भारत की जनसंख्या को छह सौ करोड़ बता देते हैं।
भारत के छह सौ करोड़ मतदाताओं ने छह सौ करोड़ मतदाताओं ने
खोपड़ी तोड़ खोपड़ी तोड़ साले।
बस इसी पर लोगों ने लपक लिया और अच्छे से क्लास लगा दी। अंशु लिखते हैं, आ गए भाईजान एजेंडा लेकर, ताक लगाए बैठे होते हैं कि कुछ जुबान स्लिप हो और लपक लें, पर एक बात बोलता हूँ, पूरा भाषण सुनना, संघ की बारात निकाल दिए, धर्म के नाम पर गुमराह करना अब नहीं चलेगा। तो कल्पना सिंह लिखती हैं, रूबिका तुम खुद तो पत्रकारिता किसे कहते हैं ये तक भूल चुकी हो, दलाली करते करते। जुमला पार्टी के कार्यालय में तो तुम्हारा दलाली का काम बढ़िया चल रहा है, पर इसके बाद क्या होगा? इसके बाद कौन तुम्हारे जैसी गद्दार घटिया दलाल को एंकर के रूप में देखना व सुनना पसंद करेगा?
अब बीजेपी न्यूज पर, माफ कीजिए, एबीपी न्यूज पर।
Seriously, what the fuck are you doing?
तो मैडम रूबिका जी, आप कौन सी टॉनिक लेती हैं?
नौ महीने आप भी मोदी जी से पूछ रहे थे कि कौन सा टॉनिक लेते हैं, नौ महीने आपने किसानों से पूछा क्या?
आप कौन सा टॉनिक लेती है कि किसान के?
मैं आप लोगों की गालियों का टॉनिक लेती हूँ, दिन रात लेती हूँ और इसीलिए इतनी ताकतवर हूँ।
तो भैया आप ऐसे काम ही क्यों करती हैं कि आपको लोगों की गाली खानी पड़े?
सच बताइए, why don't you get tired? आप थकते क्यों नहीं?
अब आप सरकार से कम और किसानों से ज्यादा सवाल पूछेंगी कि सरकार से सवाल क्यों पूछ रहे हो, तो गाली तो खाएंगी।
क्या करते हो चूतिया पन्ने का।
और गाली सिर्फ ये ही थोड़ी खाएंगी, रिपब्लिक भी तो खाएंगे। क्योंकि दोस्तों कुछ दिन पहले इन्होंने अपने live शो में बहुजन समाज पार्टी के नेता को तालिबान का लीडर वीडर बता दिया था, और जब बाद में पता चला कि जिनकी फोटो दिखा के इन्होंने लोगों को बेवकूफ बनाया वो बहुजन समाज पार्टी के नेता थे, पूर्व विधायक रह चुके हैं, तो फिर ये पहुंच गए उनसे माफी मांगने।
सुनिए, जब हमारे साथी ने हाजी याकूब से बात की है, इसमें कोई गलती, अगर गलती होती है तो माफी इंसान ही मांगते हैं। हाजी याकूब सुनिए।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए आज मौजूद हैं हाजी याकूब साहब, पूर्व मंत्री उत्तर प्रदेश से, पूर्व विधायक उत्तर प्रदेश से। हाजी साहब, सबसे पहले तो रिपब्लिक media नेटवर्क की तरफ से ये माफ़ीनामा है आपके लिए, क्योंकि हमने आपकी गलत तस्वीर एक गलती से चल गई थी हमारे चैनल पे, उसकी वजह से काफ़ी आपकी इमेज को डेंट हुआ, लोगों में मैसेज गलत गया, तो उस आवाम से भी माफ़ी और आपसे भी एक माफ़ीनामा है रिपब्लिक media नेटवर्क की तरफ से।
देखिए, सबसे पहले तो media में जो स्टाफ है उसको चेक कर लेना चाहिए कि हम कौन सी खबर चला रहे हैं। जिसने भी ये गलती की है उसको इस बात का सबक सिखाना चाहिए कि इस तरह की हरकत आइंदा दोबारा नहीं होनी चाहिए। मेरे साथ ही नहीं, किसी के साथ भी इस तरह की घटना गलती नहीं होनी चाहिए।
I am sorry Babu.
खैर अभी इतनी शर्म तो है कि माफी तो मांग रहे हैं, वरना जो लोग खुलेआम टी आर पी चोरी कर रहे हों, व्हाट्सएप पे देश के नेताओं को, लोगों को उल्टा सीधा बोल रहे हों, गालियां दे रहे हों, उनसे आप ये उम्मीद भी नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे ये सभी godi media के चैनल अपने अपने दर्शकों को झूठ और fake news फेंक फेंक के मारते हैं, वैसे आप भी कुछ भी फेंक के मारिए, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजिए।
करो ना भाई।
हम इसी तरह की फैक्ट चेक और पोल खोल वीडियोस विद एंटरटेनमेंट लाते रहते हैं।
तो ऐसे सवालों को करने के लिए देखिए, एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।